नमस्कारा है प्रेंट बाचपई अपने यूटूब चैनल में प्रेंट बाचपई पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज जो पेपर हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है एससी सी एचसल दोजार बाइस नौ मार्च दोजार तेस को जो पेपर हुआ है सेकेंड स स्टक्ष पर चैनल में उसके कंप्लीट मैस के को यहां पर हम लोग डिसकस करने वाले सर्फ में जितने मैस के कोशन पुछे गया है उनको एक advanced approach के साथ यहाँ पर हम लोग solve करेंगे तो यह class उन सभी है sprint के लिए बहुत ज़्यदा helpful होने वाली है जिनका आगे SSC का कोई भी exam लगा हुआ है जो बच्चे MTS वाले हैं जिनका इसी मन्त exam है वो इस session को जरूर देख के जाएं आपको काफी से help लेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला question आप लोग देख पा रहा होंगे दिया हुआ है यदि k plus बन अपान k minus 2 बराबर 0 और k is greater than 0 तो k की पावर 17 प्लस बन अपान k की पावर 12 का मान कितना होगा तो यह तो आपको पता होगा बहुत easy question है यहाँ पे हम इसे क्या ले सकते हैं k plus बन अपान k अगर 2 को उधर लेके जाएं तो यह क्या हो जाएगा k plus बन अपान k बराबर 2 और यह property कब satisfy होती है k बराबर बन पे k बराबर बन पे यह property satisfy होती है तो इसका मतलब है चाहें कुछ भी पूछा गया हो यह भी बन हो जाएगा यह भी बन हो जाएगा यानि की इसकी value कितनी आजाएगी आपकी 2 आजाएगी इस case में 2 question बनते हैं या तो यह minus 2 के बराबर होगा या 2 के बराबर होगा जब minus 2 के बराबर होगा तो minus 1 1 पे satisfy हो जाएगा और 2 होगा तो बंद पे satisfy हो जाएगा ठीक है तो इसका answer कितना होगा 2 होगा तो उमीदे की question आप समझ गया होगे पहला वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होगे board mask का question है simply say solve करना आपको तो भाग को जब गुड़ा में change करते हैं तो उसके answer हर में परिवर्तन हो जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पहले हम answer को solve कर लेते हैं तो यह 1 और इसको गुड़ा में अगर convert करेंगे तो 2 आपका उपर चला जाएगा into 1 बटे 2 clear plus आपका 1 बटे 2 into 1 बटे 2 और यह आपका 2 ऊपर चला जाएगा ठीक है तो इससे यह cancel हो गया इससे यह cancel हो गया तो यह 1 plus 1 by 2 यानि कि ऊपर वाला जो part आगया वो कितना आगया 3 बटे 2 अब नीचे वाला part solve करते हैं कितना हो जाएगा आपका 1 बटे 4 into 1 बटे 4 गुणा 2 हो जाएगा plus आपका 1 बटे 4 गुणा 4 गुणा 1 बटे 2 minus का यहाँ पर 1 बटे 2 फिर minus का 1 बटे 4 और गुणा 2 into 1 बटे 2 तो solve कर लेते हैं 2 से काटेंगे 2 दूना 4 4 से 4 cancel हो गया 2 से 2 cancel हो गया यानि कि कितना एक बटे 8 ही आया plus आपका यहाँ पर 1 बटे 2 आया और यहाँ पर 1 बटे 4 आया तो LCM कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा तो यहाँ पर कितना जाएगा आपका 1 2 चकू 8 4 और यहाँ पर 4 दूनी 8 तो 4 और 5 में से दो गया तो कितना बच्छा 3 बटे 8 तो अब salve कर लो 3 बटे 2 उपर वाले का और नीचे वाले का 3 बटे 8 ये 8 से जाएगा और ये 8 इस से गुणा हो जाएगा तो 3 से 3 आपका cancel हो गया तो 8 बटे 2 बराबर कितना जाएगा आपका 4 बस यहाँ पे solve करना और कुछ भी नहीं है ठीक है तो simple है question और इसकी complete PDF आपको आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगी तो telegram जो channel है उसका link description में दिया हुआ है वहाँ से आप उसे join कर सकते हैं देखो अगला question यहाँ पे दिया हुआ है यदि x की power 4 प्लस बना पान x की power 4 बराबर 47 है तो x q प्लस बना पान x q निकालना है तो सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए कि इसको निकालने के लिए पहले आपको x प्लस बना पान x निकालने की जुरत पड़ेगी ठीक है तो वो कैसे निकलेगा ऐसे question को solve करने के लिए बस assume करो कि इसे हम x प्लस बना पान x तक हमें पहुचना है ठीक है तो अगर हम दोनों तरफ दो जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा x square प्लस बना पान x x square प्लस बना पान x square का whole up square बराबर कितना है 49 तो उस पर under root ले लेंगे तो आपका x square प्लस बना पान x square की value कितनी हो जाएगी 7 समझ में आया अगर नहीं समझ में आया तो इस तरीके से समझ सकते हो इधर 2 जोड़ दिया इधर 2 जोड़ दिया तो इधर ये उन चास हो गया और ये इधर x square प्लस बना पान x square का whole up square हो गया तो अगर square हटाएंगे तो इधर under root लेंगे तो इस इशकों में direct लिख दिया फिर एक बार इस form को समझो कि अगर 2 इधर जोड़ें 2 इधर जोड़ें तो इधर 9 होगा और इधर x प्लस बना पान x का whole up square होगा तो अगर x प्लस बना पान x निकालें तो under root 9 यानि कि कितना आजाएगा आपका ये 3 आजाएगा clear अब अगर x प्लस बना पान x आपको दिया और x cube प्लस बना पान x क्यों आपको निकालना है तो कुछ नहीं करना इसका cube करेंगे minus 3 into x प्लस बना पान x की जो value है वो कितनी है 3 तो 3 तिया 9 तिया 27 minus कितना हो जाएगा 9 बराबर कितना जाएगा आपका 18 तो चौथा वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होगे यहाँ पे पूछा क्या गया है तो बहाँ से आपको पता चल जाएगा question पढ़ने की जुरत है या नहीं है कुल कितने प्रतिशन लोगों को काला रंग पसंद है ठीक है काला रंग बाले कितने लोग है यह black वाला color है यह total कितने है black वाले 10 total लोग कितने है 12, 3, 15, 15, 18, 20, 30, 10, 33, 33, 49, 49, 41, 40, 40, 40 और 10, 50 into 100 तो यह दो बार जाएगा यानि की कितने लोग है 20 प्रतिशत लोग है तो तीसरा वाला जो option है वो आपका विल्कुल correct है ठीक है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे दिया हुआ है यह दि किसी ब्रत्र के दीर्ग चाप पर एक जीवा दोरा आंत्री कोड जो है वो 55 डिगरी है तो ब्रत्र के केंद्र पर सवान जीवा दोरा कोड क्या होगा तो समझ लो जैसे यह एक हमने सर्किल बना लिया ठीक है अब दिर्ग ब्रत्थ खंड क्या कहलाता है जैसे अगर हम एक जीवा खीचें तो ये छोटा वाला जो खंड है ये क्या कहलाएगा लग ब्रत्थ खंड और ये उपर वाला क्या कहलाएगा दिर्ग ब्रत्थ खंड तो कह रहा है कि एक जीवा जो है वो जो है इसकी परीदी पर कितने angle बनाती है कितने angle बनाती है 55 degree का angle बनाती है तो केंदर पर कितना कोण बनाएगी तो आपको पता होगा कि केंदर पर बना कोण परीद पर बने कोण का दुग ना होता है यानि कि ये वाला जो angle होगा वो कितना होगा 110 degree होगा तो पहला वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे दिया हुआ है A की I का 20 प्रतिशत B की I के 10 प्रतिशत के बराबर है तो A की I अगर 2550 है तो B की I क्या होगी ठीक है कोई दिक्कत बाली बात नहीं इसे मौकिक कर सकते हो A की I का 20 प्रतिशत है वो B की I का 10 प्रतिशत के बराबर है यानि कि हम कह सकते हैं यहां से relation क्या समझ में आया कि A और B की I का अनुपाद कितना है एक और दो यानि कि A की जो I है वो अगर एक है तो B की I उससे double है तो A की I अगर 2550 है तो B की I इससे double यानि कि कितनी हो जाएगी पांच हजार सो यानि कि एक क्या बंस हो जाएगी इससे जब दो से गुणा कर दोगे तो एक क्या बंस हो जाएगा क्लियर अगला कोश्चन आप लोग देख पा रहा होंगे एक धनरासी सदार ब्याज पर 10% बारसिक दर से तीन वर्स में 403 रुपे हो जाती ही तो उस धनरासी का मूल क्या होगा मतलब मूल धन आपका क्या होगा तो सिंपल इंटे सिंपल होता है तीन साल में ब्याज कितना मिला 10-3-30% तो तो 100% धनरासी और 30% ब्याज यानि कि टोटल मिस सदन कितना हुआ 130% question में कितना दिया है 403 तो miss done की जो value है वो कितनी दिया है 403 आप से mole done पूछा है यानि की 100% की value पूछा है तो 403 बटे 130 into कितना हो जाएगा आपका 100 हो जाएगा तो 0 से 0 cancel हुआ 13, 49, 13, 1, 13 यानि कितना जाएगा आपका 310 तो पहला वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे question दिख रहा होगा आपको नहीं दिख रहा है थोड़ा नीचे कर लेते हैं दिख रहा होगा वैसे चलिए क्या दिया हुआ है cost B की जो value है वो 5 बटे 9 है तो cost इक भी क्या होगा तो आपको पता है cost sign ये सब क्या है समकोर तिख के ratio है ठीक है तो cost भी ये हैंगिल अगर हम B माल लें तो cost बराबर क्या होता है आधार बटे कर तो आधार इसका 5 हो गया और कर न कितना हो गया नो हो गया ठीक है तो इसका lump कितना हो जाएगा इसका square यानिकी 80 और minus इसका square 25 तो ये कितना हो जाएगा आपका 11 में से 5 गया तो कितना हो अचा 6 और यहाँ पे 7 में से 2 गया तो कितना हो अचा 56 हुआ तो 14 56 होता यानिकी 2 under root 14 हो ठीक है अब cost बराबर क्या होता है आपका कंड बटे लंब तो कंड बटे लंब यानिकी कितना हो जाएगा आपका कंड कितना है 9 और लंब कितना आगया आपका 2 under root 14 तो कौन सा option correct है जो चौथा वाला option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होगे साइन बटे साइन बटे कॉस और प्लस साइन लिख सकते हैं अगर साइन कामा ले लेंगे तो बन अपान कॉस को हम लोग क्या लिखेंगे से के माइनस का बन और नीचे से के प्लस बन हो जाएगा यानि कि पहला वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे दिया हुआ है रोहित एक गेंद को 700 रुपए में खरीदता है रोहित इस गेंद पर ग्राहग को 20% और 40% के दो क्रमागत बटे देता है गेंद का विक्रे मुल क्या होगा सिंपल है 700 रुपए की चीज है बच्चो वाला question है 20% का discount या नहीं की 80 बटे 100 और फिर 40% का discount या नहीं की 60 बटे 100 तो 2-0 से 2-0 cancel होगे 2-0 से 2-0 cancel होगे 8-6-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8-8 यानि की वो option correct होगा जिसके last में 6 है एक ही option ऐसा है जिसके last में 6 दिया हुआ है तो ये वाला आपका correct हो जाएगा ठीक है अगला question आप लोग देख पा रहा होगे दिया हुआ है एक car जो है वो 40 km की दूरी 24 मिनट में तेह करती है यदि car की चाल 40 km पती घंटा घटा दी जाए तो car दोरा या दूरी तेह करने में कितना समय लगेगा देखो दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणे चाल गुणे समय ठीक है अगर ये value constant है इन दो का product अगर constant है इसका मतलब है अगर चाल का अनुपाद b1 और b2 है तो time का अनुपाद इससे उल्टा होगा कहने का मतलब यह है कि अगर चाल का अनुपाद माल लेते है तीन अनुपाद 4 है तो समय का अनुपाद 4 और 3 होगा तब ये दोनों का product constant होगा चाल तीन बारा चाल तीन बारा ये बात आपको समझ में आ गई अब ये बात मैं आपको क्यों बता रहा हूँ अभी आपको उसका reason समझ में आ जाएगा ठीक है यहाँ पर देखो अगर हम इसकी चाल निकालें तो चाल कितनी हो जाएगी चाल बराबर दूरी बटे समय यानि कि 40 बटे 24 और इसको गंटे में अगर change करोगे तो अभी 24 बटे 60 होगा 60 उपर चला जाएगा तो चाल चाल कितनी है पहले चाल कितनी थी 100 और फिर 40 किलोमेटर पर घंटा कम हो गए यानि कि अब चाल कितनी हो गए 60 किलोमेटर पराबर तो चाल का जो अनुपात है वो कितना है 5 अनुपात 3 है दूरी constant है तो time का अनुपात 3 और 5 होगा ये बात clear अब यहाँ पर इस 140 में time कितना लग रहा 24 मेंटर है नहीं कि 3 ratio की जो value है वो कितनी है 24 तो एक ratio की value कितने के बराबर 8 के बराबर तो ये 5 ratio की value 5 into 8 है नहीं कि 8 पंचे 40 हो जाएगा clear और अगर इनके बीच का difference पूछे तब भी बता सकते हो दो कुछ भी पूछे आप बता सकते हो ठीक है तो समझ में आ गया होगा अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे दिया हुआ है एक लंब रती संकु के आधार की जो परिदिये वो 88 cm है यदि संकु की उचाई जो है वो 28 cm है तो संकु का बक्त प्रिष्टी छेथपल क्या होगा संकु आपको पता होना चीए कैसे बनता है जब संकु और तिबुच को या तो इसके आधार के परिदा गुमाएंगे तो आपका संकु इस तरीके से बन जाएगा या इसकी उचाई के परिदा इस तरीके से गुमाएंगे एक आपका नीचे बनेगा मतलब अगर हम इसके परिदा गुमाएंगे माल लेते तो इस तरीके से बनेगा और इसके परिदा गुमाएंगे मतलब दो तरीके से बनता है या तो उचाई के परिता गुमाओगे या आप आधार के परिता गुमाओगे ठीक है जैसे इसके परिता अगर हम गुमाएंगे इस तरीके से तो इस तरीके से आपका बनेगा संकू ठीक है अगर आधार के परिता गुमाएंगे अगर उचाई के परिता गुमाएंगे तो इस अब इस तरीगे से एक संकू बना हुआ है, ठीक है, समझाने के लिए बता रहा हूँ, बाग की इसमें कुछ है नहीं, ठीक है, इसकी उचाही कितनी है, 88, ठीक है, आधार की परिदी, आधार तो एक सरक्ल है, तो यानि कि 2 पाई आर की जो वैलू है, वो कितनी है, 88 है, तो 2 इ ये वैलू जो है, वो कितनी होगे, 14, अब इसकी लेटरल हाइट की आपको जुरुत पड़ेगी, तो ये समकूर्ट तीबुच होता है, आपको पता होना चाहिए, अब इसको साल्प करनी की जुरुत नहीं, इसका रेशियो देखो, 14 से गरम काटें, तो 14 एक कन 14, 14 दोनी 28, तो अगर ये एक है, ये दो है, तो ये वाली साइट कितनी होगी, दो का स्प्वेर, 4 प्लस 1, यानि की रूट 5 होगी, और 14 आपने बाहर रखा था, यानि की लेटरल हाइट कितनी आ गई, 14 अंडरूट 5, ये बाद समझ में आ गई आपको, तो अब इसका प्रिष्टीशित पल निकालो, क्या होता है, पाई आरेल, पाई की वैलू कितनी, 22 बटे साथ, आर की वैलू कितनी, 14, एल की वैलू कितनी, 14 अंडरूट 5, तो 7 दोनी 14, 22 दोनी कितना हुआ आपका, 44 इंटू 14 इंटू अंडरूट 5, तो 14 चक्कु 56, यानि की 616, अंडरूट 5, पहला वाला ज की कोश्चन है, एक व्रत्त की परिदी 88 सेंटीमेटर है, अभी हम लोग निकाल चुके हैं कि परिदी अगर 88 सेंटीमेटर है, तो रेडियस कितनी आती है, जो रेडियस है, वो आपकी कितनी आ जाएगी, 14 अभी हम लोगों निकाला तक, कैसे, 2 पाई यार बराबर 88, इस ची यो इस तरीकर का, जीवा जो है, एक्स वाइस ब्रत्ट की परिदी पर नबब दिगरी का कोड़ बनाती है, तो आपको अगर ये पता है property, कि केवल और केवल ब्यास जो है वो परिदी पर नबबब दिगरी का कोड़ बनाता है, तो इस कोश्चन में कुछ नहीं है, यानि कि देख पा रहा होंगे यहां पर दिया हुआ है बेंजग जो है इस तरीके से इसमें सो पद हैं इसका मान क्या होगा देखो अगर इन दो पद को साल्फ करें तो माइनस बना रहा है इन दो पद को साल्फ किया फिर माइनस बन यानि कि दो से हमें दो पदो को साल्फ करने पर पचास बार माइनस बनाएगा, यानि कि इसका जो आंसर होगा, वो क्या हो जाएगा, माइनस पचास होगा, ठीक है, बागी इसमें बहुत जा दिमाग लगाने की चुरत आपको नहीं है, ठीक है, अगला कोशन आप लोग देख पा रहा होंगे, दिया हुआ है, कि 6 cm त्रिज् रेके केंद इसे उकर के गुझरता है, तो ब्रत्यकी उभैनिश जीवा ग्या होगी, इस तरीके से 2 सर्किल है, ठीक है, बना लेते हैं, इसका एक केंदर है, ठीक है, बड़ सा फीगर उतना अच्छा नहीं बना, बाकि अब समर सकते हो, जोंगे डोनों की रेडियंस 6 है, ए यह वाली जो डिस्टेंस से यह विच्छे होगी, इसको अगर हम इससे मिला दें, तो यह विच्छे होगी, इसको अगर इससे मिला दें, तो यह विच्छे होगी, तो यह जीवा जो है, इसकी लंबाई पूछ रहा है, अब आपको पता है, कि यह क्या हो जाएंगे, समधिवा अगर यह तो इधर वाली भी तीन होगी यानि कि टोटल कितना हो जाएगा तो तीसरा वाला जो आप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है अगला कोशन आप लोग देख पा रहा होंगे थोड़ा सा इससे भी नीचे कल लेते हैं वैसे दिख रहा होगा आपको दिया हूआ है एक सोसाइटी के 120 अधस्यों की वह सताई जो है वो 123,5 बर्स है 32 पाइंट कितना है Install nama 5 बर्स है दीस नहीं सदस्यों को सामिल करने पर असताई जो है वो 58.2 बर्स हो जाती है तो नहीं सामिल होए सदस्यों की और सताय क्या होगी कोई दिक्कत बाली बात नहीं देखो 120 लोग जो है उनका जो average है वो कितना है 62.5 है ठीक है और उसके बाद कहरा है कि 30 नय सदस्य अगर आते हैं यानि कि total लोग कितने हो गए आपके 150 जब 30 नय लोग आ जाएंगे तो लोग कि आपके कितने हो ज आए हैं वो कितने हैं वो आप देख लो तो यहां पे 120 से 150 यानि की 30 लोगों की ब्रद्धी हुई है और यहां पे कितने की कमी हो रही है आपकी देखो 5 में से 2 गया तो कितना बचा 3 और 12 में से आपका यहां पे 5 में से 2 गया तो आपका 3 बचा और 12 में से 8 गया तो कितना ब गुणाँ कर दो और इसको इससे गुणाँ कर दो बस तो यह क्या जायेगा जो लोग सामिल हुए हैं उनका समा जायेगा तो एवरेज निकालना आ गया और फिर यह आएगा आपका प्लस में यहाँ पर भी आपका पॉइंट हट जाएगा तीन दूना कितना हुआ अच्छे ती अठ चौबिस हुआ आपका और तीपच पंदरा और दो कितना हुआ सत्रा जब इसमें से घटाएंगे तो छे से 6 गया जीरो चार में से एक गया तो दो और एक यह तीस लोगों का सम आया तो तीस से अगर डिवाइड करेंगे तो यह अबरेज है जाएगा तीचोग बारा और तीन एक कन तीन है नहीं कि 41 एर सा जाएगा तो पहला वाला जो आप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है अगला कोशन आप लोग देख प यू भी जो भी लिखा है अभी आपको समाँन में आ जाएगा ठीक है इस तरीके से एक ट्रेंगल बना हुआ हुआ ठीक है यह एस टी और यू है ठीक है एस जो है वो इसके समानतर है ठीक है तो आपको पता है कि यह धिल्स्थोरम को अप्लाई करता है SX ये और XT इसका अन u y यानि कि ये value जो है वो आपकी 20 है यानि कि 5 ratio की value 20 के बराबर तो 1 ratio की value 4 के बराबर आपसे पूछ क्या रहा है आपसे पूछ रहा है su तो su यानि कि ये पूरी distance तो 5 और 2 7 ratio की value आपको निकाल लिए है साथ चोक कितना हो जाएगा 28 यानि कि 28 तो दूसरा वाला जो option है वो आपका बिलकुल correct होगा अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे यहां पे पूछ रहा है आपसे क्या पहला statement पूछ रहा है कि company L और M दोरा की गई बाएको की कि गई बाएको की कि कुल बिकरी का इतना पतिशत है तो देखो L और M में बाइकों की बिक्री तो बाइक कौन सी है ये वाले ये जो डार्क हैं ये वाले बाइक हैं और ये जो सर्किल टाइप के बने हैं ये आपके कार हैं तो L और M में बाइक कितनी बिक्री बाइक 500 यहां पर बिक्री साड़े 400 यहां पर बिक्री यानि कि साड़े 900 बिक्री और काट कितना हुआ 1700 इसका परसेंटेज देखो क्या इतना आ रहा है नहीं आ रहा है तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा 17 से काटेंगे देखो 17 पाइकों की कुल बिकरी कितनी होगी 500, 4,500, 6,700, 800 से जोड़ेंगे तो कितना आया 1300 आ जाएगा और इसे जोड़ेंगे तो यह कितना जाएगा 4000 आ जाएगा ठीक है और 200 इसका निकाल लो कितने परसेंट होगा जीरो से जीरो कैंसिल हो गया और एक जीरो यह कैंसिल हो गया यानिकि कितना हुआ 310 बटे 4 तो 4 से काटो 4,28 फिर 4,28 और फिर 4,28 चार दुनिया चार पंचे 20 तो यह कितना हो जाएगा आपका नई 4 पंचे 20 ही होगा तो कि 28 हुआ दो बचा तो 4 पंचे 20 हो जाएगा तो यह 77.5 आ जाएगा यानि कि statement दूसरा वाला जो है वो आपका correct है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे यहाँ पर पूछा है जो है वो सभी बर्सों में जे दौरा का का कुल उत पादन है और ल 2 है जो सभी बर्सों में के दौरा का कुल उत पादन है तो इसका difference बताना है तो यहाँ पर इनको जोड़ो कितना जाएगा 120 और 80 दो सो 240, 270, 270 और 20, 290 और यहाँ पर कितना जाएगा 110 और 120 कितना हुआ, 110 और 120 कितना हुआ, 230 और 330 और 400 तो इनका difference कितना जाएगा आपका 110 तो तीसरा वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question पूछता है आपसे कि कुल अंकों का प्रतिशत कितना है, किसका, total लड़कों के कुल अंक कितने 800 यानि कि 100% की जो value है वो 800 के बराबर है, तो 1% कितना हुआ, 8 के बराबर हुआ, तो आपसे पूछ क्या रहा है, राजू, रोहित के अंक इसे निकालने की जुरत ही न आज, तो इसको compare करके बताना है, तो 5, चक्कू, 20, 4 से काटेंगे तो ये 25 बार जाएगा, यानि कि इस से कितना कम है, 25 प्रतिशत, ठीक है, अगला देखो question, simple है, इसमें कुछ करना ही नहीं है, आपको पता होगा, इसमें conjugate से गुणा करना है, under root 1 minus sin A, बटे 1 plus sin A है, ठीक है आपका sin A, तो क्या करेंगे, 1 minus sin A से उपर नीचे हम लोग गुणा कर देंगे, ठीक है, 1 minus sin A से उपर नीचे गुणा कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, आपका, उपर 1 minus sin A का whole of square, और नीचे क्या होगा, 1 minus sin square A, उसे हम लोग कह ले सकते हैं, cos square A, तो बाहर निकल के 1 plus sin A आएगा, और बटे में cos को ब्रेक कर दो, cos A इसके भी नीचे आजाएगा, cos इसके भी नीचे आजाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, आपका, से के plus 10 है, ये property होती है, आपको direct property पता होनी चाहिए, से के, ये आपका minus में है, ठीक है, minus, ये minus में है, तो ये minus में आजाएगा, अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे, दिया हुआ है, राहूल अपनी AI का कुछ भाग खर्च करके, sales भाग की बचत करता है, उसके खर्च और बचत का जो अनुपात है, वो 5,95,4 है, खर्च और बचत का अनुपात 5,95,4 है, यानि कि total आए उसकी कितनी हो गए, 9, अब दिया है, राहूल की कुल आए, 36,000 है, यानि कि 9 की वेलू जो है, वो 36,000 के बराबर है, तो एक की वेलू कितने के बराबर, 4000 के बराबर, तो कह रहा है कि उसके दौरा खर्च की के जमरासी कितनी होगी, तो 5,20, 20,000 हो जाएगा, यानि कि दूसरा वाला जो option है, वो आपका बिल्कुल करेक्ट है, simple है question, अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे, दिया हुआ है, इसको भी इसी concept से आप लगा लो, जो मैंने अभी आपको एक question बताया था, question आपको visual हो रहा होगा, 20 वेक्तियों का उसत भार, 60 kg है, एक नए वेक्तियों का उसत भार, जो है, वो कितन Champ, तो यहाँ पर कितना कम हुआ, एक कम हुआ, यहाँ पर एक बाड़ा, इसको इस से गुणा कर दो, इस से गुणा कर दो, तही कितना होजाएगा, माइनस का 20, और यह प्लस का कितना हो जाएगा 69, तो इसका मतलब है, नए वाले का भार कितना है, 49 kg है, ठीक है, तो तीसरा वाला जो option है वो आपका बिल्कुल correct है अगला question आप लोग देख पा रहे होंगे simple है एक बेखती ने 80 रुपे प्रतिपेन के दर पर 80 पेन खरीदे 40 पेन 20 प्रतिशत की हानी पर बेशता है यदि सभी पेनों को मिला कर उन पर 20 प्रतिशत का लाव अर्जित किया जाता है तो सेज 40 पेनों का लाव प्रतिशत क्या होगा तो देखो यहां पर percent में पूछ रहा है तो percent जब भी पूछा जाए तो value निकालने की कोई जरूत नहीं तो यहां पर जो 80 रुपे प्रतिपेन का price दिया है इसका कोई मतलब यह यह कह रहा है कि total यह 80 पेनों पर कितना profit चाहता है 20% का profit चाहता है इसने 40 को कितने पर बेचा 20 प्रतिशत की हानी पर बेचा ठीक है सेज 40 को कितने प्रतिशत के फायदे पर बेचे ताकि इसे total पर 20 प्रतिशत का फायदा हो ठीक है सेज 40 को कितने पर बेचे तो आप ऐसे भी कर सकतो 40 से काड़ दो यह दो आया ये एक आया यह एक आया यानि कि दो को एक और एक में तोड़ दिया गया तो अगर 20-20 परसंट दो लोगों बटेगा तो कितना हुआ 40 परसंट और यह माइनस का 20 परसंट माल लेते हैं कि X percent का फायदा या नुकसान होगा तो प्लस का X percent तो इधर जाएगा यह कितना हो जाएगा 60 percent यानि कि अगर total पे 20 percent फायदा चाहता है तो इस बाले 40 को 60 percent के फायदे पर बेचना होगा आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पे value का भी कोई मतलब नहीं है अगला question आप लोग देख पा रहा होंगे अगला और last question P और Q मिलकर किसी कारे को 20 दिन में कर सकते है Q अकेले उस कारे को 25 दिन में कर सकता है P अकेले उस कारे को कितने दिन में करेगा P और Q उस कारे को कितने दिन में करते है 20 दिन में कि उकेले उस कारे को मौ CEO 25 दिन में करता है तो इसका SM कितना हो जाएगा 100 यानि कि यह 5 लग डूब बनाता है यह 4 बनाता है यानि कि दूसरा वाला जो option है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है तो जितने भी 25 question है उनका solution मैंने करा दिया अगर आपको एक class अच्छी लगी है तो फिर आपकी जिम्मेदारी है कि इसको ज़्यादा share करिए और यहाँ पर आपको complete इसका solution करा जागा उसके अलावा आप लोग live classes को भी join करिए आपके लिए especially live classes हमने start की है सुबह morning में 9 बज़े से live class चलती है ठीक है उसके लावा साम को 8 बज़े से live class चलती है तो इस live class को आप ज़रू join करिए उसके लावा इसका content है इसकी जो pdf है वो आपको telegram channel में मिलेगी उसका link description में दिया हुआ है उसको आप join कर लेजे बहाँ से आपको सारा content free of cost मिलता रहेग आपको इतना content में दे दूँगा कि आपको किसी का course join करने की जुरूत नहीं पड़ेगी तो करना किया इस video को ज़्यादा share करना है उसके लावा अगर आप channel पर नहीं है और आपने अभी ते किसे subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe करना मत भूले